हाय दोस्तों, अस्सलाम वालेकुम, कैसे आप लोग? मेरा नाम नबील है। iPhone 8 और 8 Plus ये वो दो आईफोन्स है जो सबसे पुराने हैं एप्पल के लाइनअप में, जिसमें एप्पल ने iOS 16 का सपोर्ट दिया है और इन दोनों आईफोन्स के ऊपर ही आपको iOS 16 देखने मिलेगा। इनसे पुराने जो आईफोन्स है जैसे iPhone 7, 7 Plus, इन पे iOS 16 देखने नहीं मिलेगा। तो iPhone 7 के जो यूजर्स है, 7 Plus के यूजर्स है, ये काफ़ी दुखी है, परेशान है कि भाई iPhone 8 होता तो अच्छा होता, iOS 16 का अपडेट हमको यहाँ पे देखने मिलता। लेकिन ज़्यादा कोई फर्क नहीं है iPhone 7 और iPhone 8 के iOS version के अंदर। बस यहाँ पे iOS 16 जरूर एप्पल ने दे दिया है, फीचर्स थोड़े बहुत आपको देखने मिलेंगे, लेकिन जो हाईलाइटिंग फीचर्स है, जो जबरदस्त फीचर्स iOS 16 के अंदर आए हैं, अगर आपने मेरे वीडियोस नहीं देखे, दो वीडियो में इस पर बना चुका ऑलरेडी, डिस्क्रिप्शन में लिंक है, चेकआउट करना ये वीडियो को देखने के बाद। तो यहाँ पे वो जो फीचर्स है उसमें से मैक्सिमम फीचर्स जो है, जो बड़े बड़े फीचर्स है, वो यहाँ पे आप iPhone 8 और 8 Plus पे मिस आउट करेंगे अगर आप इन फोन के लिए जाते हैं। तो मैं इसलिए वीडियो बना रहा हूँ क्योंकि बहुत लोग जो है पुराने iPhone बाय करना चाहते हैं और वो लोग जो है मिनिमम वो iPhone लेना चाहते हैं जिन पे iOS 16 सपोर्ट उनको देखने मिले, लेकिन iPhone 8 लेने के बाद भी ऐसे जो फीचर्स है बड़े बड़े iOS 16 के, वो उनको वहां पे मिलेंगे नहीं, तो वो डिसअपॉइंट होंगे। तो इसलिए मैं आपको पहले ही बता देता हूं कि क्या कुछ मिस आउट करेंगे अगर आप iPhone 8 या 8 Plus लेंगे तो iOS 16 चलाने के लिए। सबसे पहले दोस्तों मेरे iPhone 8 पे मैं आपको सेटिंग में जनरल में लेके आता हूँ, सॉफ्टवेयर अपडेट में ले जाके दिखाता हूँ कि यहाँ पे जो है लेटेस्ट जो अपडेट चल रहा है वो iOS 16.0 है। ये बेटा 1 है iOS 16 का, यहाँ पे मैं इसको चला रहा हूँ। यहाँ पे सब वर्जन वगैरह आप देख सकते हैं। तो यहाँ पे जो भी इसके अंदर है वही रहने वाला है फाइनल वर्जन जब iOS 16 का सितंबर में आएगा तब भी। तो यहाँ पे आइए बताता हूँ कौन से फीचर्स आप मिस आउट करेंगे। सबसे पहला फीचर जो आप यहाँ पे मिस आउट करेंगे वो है फोटो और वीडियो में डायरेक्टली यहीं से बैकग्राउंड को रिमूव करने का। जैसे यहाँ पे आप देख रहे हो, मैं यहाँ पे इस फोटो के ऊपर टैप कर रहा हूँ, लेकिन इसमें यहाँ पे कुछ भी चीज़ जो है वो नहीं हो रही है। तो यहाँ पे ये चीज़ मैं आपको अपने iPhone 13 Pro पे दिखा देता हूँ लेके जाके। तो यहाँ पे अगर मैं आपको फोटोज में लेके जाऊँ तो यहाँ पे सेम फोटो है जो मेरे iPhone 8 पे है, देख सकते हैं आप, एग्जैक्टली सेम फोटो है। यहाँ पे मैं लेकिन अगर इस पे टैप करता हूँ और यहाँ पे इस तरीके से छोड़ देता हूँ तो यहीं से मैं कॉपी शेयर कुछ भी कर सकता हूँ इस फोटो को बिना उसके बैकग्राउंड के। तो बैकग्राउंड रिमूवल के लिए मुझे कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की जरूरत नहीं है। यहाँ पे मैं सपोज जाना चाहता हूँ नोट्स के अंदर और यहाँ पे इसको पेस्ट करता हूँ, देखिए नोट्स के अंदर ये पेस्ट हो गया। और सेम चीज जो है वीडियोस के अंदर भी हो सकती है। यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक वीडियो है इस कार का। इस वीडियो को बस मुझे पॉज करना होता है और यहाँ से मुझे जो भी ऑब्जेक्ट को पिकअप करना है मैं पिकअप कर सकता हूँ। यहाँ से भी ले जाके मैं नोट्स में इसको ड्रॉप कर सकता हूँ। तो ये बहुत बड़े दो फीचर्स है जो यहाँ पे iPhone 8 पे आपको नहीं मिलेंगे, आप इसको मिस आउट करेंगे। अगला जो फीचर है दोस्तों जो iPhone 8 में आपको मिसिंग लगेगा वो है वॉलपेपर्स के अंदर। वॉलपेपर्स के अंदर यहाँ पे आप देखेंगे लॉक स्क्रीन वॉलपेपर का ऑप्शन जो है दोनों Phone में आपको देखने मिलेगा, 13 Pro में भी है और iPhone 8 में भी है। लेकिन iPhone 8 के अंदर एप्पल ने बहुत ही खूबसूरत वॉलपेपर्स जो है वो निकाल दिया है, यहाँ पे वो ऑप्शन देखने नहीं मिलेंगे। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वेदर एंड एस्ट्रोनॉमी में आपको इधर यहाँ पे इतने सारे वॉलपेपर्स देखने मिलते हैं iPhone 13 Pro में, और iPhone 8 में एक ही वेदर वाला जो है वॉलपेपर आपको देखने मिलता है। तो यहाँ पे अगर आप वेदर का वॉलपेपर सेट करते हो iPhone 13 Pro में तो यहाँ पे आप देख सकते हैं काफी खूबसूरत जो है अलग अलग एस्ट्रोनॉमी वाले वॉलपेपर्स आपको देखने मिलते हैं जो कि iPhone 8 में आपको देखने नहीं मिलेंगे। अब एक काफी बड़ा फीचर है जो iPhone 8, 8 Plus में आपको देखने नहीं मिलेगा, वो है टाइपिंग और डिक्टेशन, जो कि आप एक साथ कर सकते हो। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं कि दोनों Phone के अंदर, ये 13 Pro है ये iPhone 8 है, तो यहाँ पे मैं डिक्टेशन मोड में चला जाता हूँ दोनों Phone के अंदर और यहाँ पे आप देख सकते हैं कि 13 Pro में मैं डिक्टेट करते करते यहाँ पे टाइप भी कर सकता हूँ और फिर वो डिक्टेशन जो है यहाँ पे शुरू कर देगा।
लेकिन iPhone 8 में ऐसा नहीं। अगर मैं यहाँ पे टाइप करने जाता हूँ तो डिक्टेशन जो है बंद हो जाता है। तो यहाँ पे ये सारे एडवांस फीचर्स जो है आपको iPhone 8 में देखने नहीं मिलेंगे। मुझे लगता है ये भी एक काफ़ी बड़ा ऑप्शन है, लेकिन यहाँ पे प्रोसेसर की जो पावर है वो iPhone 8 की काफ़ी कम होने की वजह से यहाँ पे ये चीज़ आप मिस आउट जरूर करेंगे। iOS 16 में नया जो फीचर आया है जो 13 प्रो में मैंने आपको डेमोन्स्ट्रेट पहले कर चुका हूँ कि यहाँ पे आप जो है डायरेक्टली, जैसे लाइव टेक्स्ट वाला ऑप्शन होता था, लाइव टेक्स्ट तो है ही नहीं iPhone 8 के अंदर, मतलब कोई भी टेक्स्ट को जो है आप अपने फ़ोन से रीड नहीं कर सकते, Camera की मदद से उसको कॉपी पेस्ट नहीं कर सकते कहीं पे भी, जो कि आप मॉडर्न आईफोन्स के अंदर कर सकते हो, तो वो तो नहीं है। अब iPhone 13 प्रो सीरीज के लिए और iPhone 12 सीरीज वगैरह के लिए जो है लेटेस्ट आईफोन्स के लिए करेंसी कन्वर्जन भी Camera एप्लीकेशन के अंदर आ चुका है, तो Camera ऐप से आप डायरेक्टली वो चीज़ कर सकते हो। लेकिन iPhone 8 पे अगर मैं आपको दिखाऊं यही चीज़, तो यहाँ पे आप देख सकते हैं वही मेन्यू कार्ड है जो मैंने आपको iPhone 13 प्रो पे दिखाया था, और यहाँ पे कोई भी करेंसी कन्वर्जन, लाइव टेक्स्ट का ऑप्शन आपको देखने नहीं मिलता है। iPhone 13 प्रो के अंदर आप पूरा का पूरा टेक्स्ट भी कन्वर्ट कर सकते हो डायरेक्टली अपने Camera ऐप से, कोई भी थर्ड पार्टी एप्लीकेशन की आपको जरूरत नहीं। लेकिन iPhone 8 के अंदर जो है वो भी पॉसिबल यहाँ पे नहीं है, जस्ट बिकॉज यहाँ पे लाइव टेक्स्ट का ऑप्शन नहीं है। तो जैसे iOS 15 में लाइव टेक्स्ट आया था वो आप iPhone 8 पे नहीं चला सकते, तो ये सारे फीचर्स भी वहां पे उसी के साथ मिस आउट कर देंगे आप। iOS 16 का एक काफी बड़ा फीचर है, अगर आप एयरपॉड्स प्रो वगैरह यूज करते हो तो वो है पर्सनलाइज स्पेशल ऑडियो। अब यहाँ पे आप देख सकते हैं कि आपका जो iPhone है जिसके अंदर फेस आईडी सेंसर है उसमें आप पर्सनलाइज स्पेशल ऑडियो कर सकते हो, यानी कि आप अपने एयरपॉड्स प्रो को अपने iPhone के साथ कनेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे जो फेस आईडी सेंसर है ये आपके फेस को स्कैन करेंगे और एक पर्सनलाइज ऑडियो का एक्सपीरियंस आपको देंगे। कैसे मैं आगे आपको बताऊंगा, लेकिन ये चीज़ जो है iPhone 8 के अंदर पॉसिबल नहीं है। तो ये चीज़ हम लोग चेकआउट कर लेते हैं। तो iPhone 8 में हम अपने एयरपॉड्स प्रो जो है सबसे पहले कनेक्ट कर लेते हैं। इसको यहाँ पे मैं ओपन कर लेता हूँ, एक बार देख लेता हूँ कि यहाँ पे ये कनेक्टेड है या नहीं। और यहाँ पे हम सेटिंग में जाएंगे तो यहाँ पे हमको एयरपॉड्स का एक नया ऑप्शन जरूर देखने मिलेगा। और यहाँ पे इसमें अगर हम चले जाते हैं तो कोई भी पर्सनलाइज स्पेशल ऑडियो का ऑप्शन हमको यहाँ पे देखने नहीं मिलता है। बस इस एयरपॉड्स प्रो के जो डिटेल है वो हमको यहाँ पे देखने मिलते हैं। लेकिन अगर यही चीज़ हम करते हैं अपने iPhone 13 प्रो के अंदर तो देखिए क्या होता है। अब यहाँ पे मैंने अपने एयरपॉड्स प्रो जो है अपने iPhone 13 प्रो से कनेक्ट कर लिया और यहाँ पे मैं अगर आपको नीचे लेके जाऊं तो यहाँ पे ऑप्शन आपको देखने मिल जाता है सेटअप पर्सनलाइज स्पेशल ऑडियो। इस पे अगर मैं क्लिक करूं, कंटिन्यू पे टैप करूं तो यहाँ पे देख सकते हैं आपके मेरा जो फेस आईडी सेंसर है वो यहाँ पे ओपन हो जाता है और यहाँ से मैं अपने फेस को स्कैन कर सकता हूँ। इसके बाद ये मुझे अपने राइट और लेफ्ट ईयर को स्कैन करने बोलेगा और उसके बाद एक पर्सनलाइज स्पेशल ऑडियो एक्सपीरियंस जो है ये मुझे प्रोवाइड करेगा। ये भी iPhone 8 के साथ पॉसिबल नहीं है। तो ये थे दोस्तों सारे फीचर्स जो iPhone 8 और 8 Plus पे नहीं चलेंगे iOS 16 के अंदर। अब फिर भी आपको अगर iOS 16 चलाने के लिए iPhone 8 लेना है, 8 Plus लेना है तो जरूर आप उसके लिए जा सकते हैं। नो डाउट कि वो एक अच्छा डिवाइस है और iOS 16 के काफी सारे ऐसे भी फीचर्स हैं जो इन पे चल जाएंगे। कौन से फीचर्स चल जाएंगे वो देखने के लिए आप वो वीडियो चेकआउट कर सकते हैं। यहाँ पे आई बटन पे भी मिलेगा, डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, वहां से वीडियो के लिंक्स आपको मिल जाएंगे, सारे फीचर्स आप देख सकते हैं। तो ये पांच फीचर्स छोड़ के जो बाकी के फीचर्स है iOS 16 के वो ज़रूर इन डिवाइसेस पे चलेंगे। और iPhone 10 भी जो है यही सेम चिपसेट के साथ आता है जो iPhone 8, 8 Plus आता है, क्योंकि साथ में ही रिलीज हुए थे। तो इस Phone पे कौन से फीचर्स चलेंगे कौन से नहीं, ये अगर आपको जानना है तो मुझे कमेंट सेक्शन में लिख के जरूर बताइए, मैं जरूर उस पर वीडियो बनाने की कोशिश करूंगा। और भी ऐसे आईफोन्स है उनके बारे में भी आप लिख के बता सकते हैं। बाकी आपको अगर iOS 16 का अपडेट चाहिए ही चाहिए मिनिमम किसी सस्ते सस्ते iPhone पे, तो iPhone 8 जो है आपके लिए एक चॉइस हो सकती है, लेकिन जो मिस आउट आप करेंगे वो मैंने आपको बता दिया है। उम्मीद करता हूँ दोस्तों आपको आज का वीडियो पसंद आएगा, पसंद है उसको लाइक एंड शेयर जरूर कीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Good bye.